तो Kaise hain aap Sab? आप सभी का welcome है, स्वागत है आज की इस वीडियो में। I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज हम फिर से बात करेंगे शिबा इनु के बारे में। और शिबा इनु का शिबेरियम जो है अब ज़्यादा दूर नहीं है। खुद सातोशी कुसामा ट्वीट करके कंफर्म कर चुके हैं कि यहाँ पे शिबा इनु का जो शिबेरियम है वो अब दूर नहीं है, है ना। सातोशी कुसामा लीड डेवलपर हैं और उनका ट्वीट मतलब ज़्यादा दूर शिबेरियम नहीं है। और ऐसे में शिबेरियम को देखते हुए शिबेरियम की आड़ में क्या कुछ हो रहा है शिबा इनु को लेके, वो बात करेंगे आज, ठीक है। सबसे पहले मार्केट के हाल, मार्केट अगर देखो बिटकॉइन के लेवल थोड़े से नीचे आए हैं, थोड़ा सा इक्कीस हज़ार दो सौ तीन सौ कल चल रहा था, आज फिर से बीस हज़ार छः सौ सात सौ आया, ठीक है। लेकिन फिर से इक्कीस हज़ार बिटकॉइन आपको जल्दी दिख सकता है, ठीक है। इवनिंग में यूएस का स्टॉक मार्केट ओपन होगा, तो जैसा यूएस के स्टॉक मार्केट में रहेगा जो हाल, ठीक है, वैसा ही आपको क्रिप्टो मार्केट में देखने को मिलेगा। एस एन पी 500 कैसा रिएक्शन देता है आज, क्योंकि दो दिन बाद ओपनिंग होने वाली है, सैटरडे संडे ऑफ रहता है स्टॉक मार्केट, ठीक है। तो जैसा मार्केट का रहेगा सेवन पी एम को शाम को सात बजे, वैसे ही आपको जो है क्रिप्टो मार्केट में भी चीज़ें होती हुई दिखेंगी, है ना। तो थोड़ा सा एस एन पी 500 और यूएस के स्टॉक मार्केट पे भी आ, फोकस करें, ठीक है। बाकी जो अपडेट रहेगा आपको टेलीग्राम पे हम करते रहेंगे, अगर ज्वाइन नहीं किया तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना। बिटकॉइन बीस हज़ार छः सौ सात सौ पे चल रहा है। इथीरियम जो सेकंड नंबर की सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी है पंद्रह सौ अस्सी डॉलर, मतलब सोलह सौ डॉलर के जो लेवल्स हैं वो भी नीचे आ चुके हैं, उससे भी नीचे आ चुका है। बी एन बी जो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा था, और Binance के जो सी ई ओ हैं वो क्या कर रहे हैं आजकल आपको पता है एफ टी टी टोकन को लेके, तो ऐसे में Binance का जो कॉइन है बी एन बी वो भी नीचे आया, ठीक है। मार्केट के रिएक्शन की वजह से हो सकता है क्योंकि पंप भी कर रहा था, लेकिन और भी नीचे बी एन बी आ सकता है। क्यों आ सकता है ये हम डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, है ना। तो बी एन बी अभी चल रहा है थ्री हंड्रेड and thirty one dollar के ऊपर, है ना। इसके साथ साथ टॉप थ्री क्रिप्टो करेंसीज के ये हाल हैं, और ऑल्ट कॉइन्स जो कि काफ़ी अच्छा, अगर आप देखें seven to eight percent, ten percent तक भी बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स डाउन गए हैं, क्योंकि बिटकॉइन की वॉलेटिलिटी दो दिन की भारी पड़ गई बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स के ऊपर, है ना। अब शिबा इनु 1199 के लेवल्स पे चल रहा है और 0.4 टाइम 0 11 का लेवल है शिबा इनू का और 1166 तक भी लो गया है, तो काफ़ी अच्छा डिप के अंदर फिर से आ चुका है। हमने आपको कहा 11-12 पे मिलता है तो डेफिनेटली एक्यूमुलेट, एक्यूमुलेट कर सकते हैं, खरीद सकते हैं, ठीक है। अब शिबा इनू का पंप भी जल्दी आएगा, जैसे ही मार्केट में एक बड़ा जंप लगेगा वैसे ही जो है शिबा इनू का भी पंप आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और 10 नवंबर आपको पता है बहुत इंपॉर्टेंट डेट है मार्केट के लिए, है ना। तो 10 नवंबर को क्या होगा, पंप होगा, डंप होगा, ये सब सीपीआई डेटा बताएगा। और शिबा इनू के लिए सबसे बड़ी अपडेट ये कि शिबेरियम अब ज़्यादा दूर नहीं है, है ना। बस थोड़ा सा मार्केट के मोमेंटम का वेट किया जा रहा है और ऐसे ही मौके पे नहले पे दहला दिया जाएगा शिबा इनू की तरफ से। और ऐसे में शिबेरियम की आड़ में क्या कर रही हैं वेल्स, ये जानना बहुत ज़रूरी है। वेल्स लगातार शिबा इनू को खरीद रही हैं, वेल्स धीरे-धीरे पैसा डाल रही हैं शिबेरियम के आने से पहले। ये एक आहट भी हो सकती है, मैं ये नहीं कह रहा बहुत बड़ा पंप आ जाएगा, स्काई रॉकेट हो जाएगा, लेकिन हलचल ज़रूर दिखेगी शिबा इनू में, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है शिबा इनू की ब्लॉकचेन आ रही है मार्केट में, तो पंप तो दिखेगा। और आज वेल्स ने, क्योंकि ईथर स्कैन डेटा आप चेक करोगे तो 133 बिलियन शिबा इनू आज इथीरियम वेल ने फिर से खरीदे हैं, जिसकी वैल्यू 1.7 मिलियन डॉलर के अराउंड है। 133 बिलियन डॉलर, मतलब 133 बिलियन शिबा इनू कॉइन्स जो है अपने बैग में इस वेल ने फिर से ऐड कर लिए हैं। वेल्स सिर्फ और सिर्फ खरीद रही हैं शिबेरियम की आड़ में, मतलब शिबेरियम आ रहा है तो बस जितना उनको होल्ड करना है, जितना उनको ऐड करना है बैग में, वो कर रही हैं, है ना। तो आप भी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत अच्छा डिप के अंदर आया शिबा इनू, तो वेल्स मौका मिस नहीं करती और हो सकता है एक अच्छा खासा पंप शिबा इनू का दिख जाए शिबेरियम आने पे, है ना। इसीलिए वेल्स ने 133 बिलियन शिबा इनू फिर से खरीद लिए हैं आज। और अगर हम बात करें शिबा इनू की लास्ट 24 आवर की बर्निंग की, तो फिर से, आ, 100 मिलियन के अराउंड जो है टोकन्स बर्न हुए हैं। 1000% बर्न रेट भी इंक्रीज हुआ है शिबा इनू का, ठीक है। तो टोकन्स की बर्निंग हो रही है, कभी कम कभी बहुत ज़्यादा हो जाती है, लेकिन जितनी भी हो रही है वो इनफ नहीं है, है ना। देखते हैं फ्यूचर में आगे कैसे बर्निंग प्लान होता है, कैसे बर्निंग होती है, वो बहुत ज़रूरी है कि शिबा इनू की सप्लाई कम हो ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन इस टाइम पे सबसे बड़ा सिग्नल वेल्स दे रही हैं शिबेरियम को लेके, जो यहाँ पे एक्यूमुलेशन चल रहा है वेल्स का, क्लियर सिग्नल है, क्लियर इशारा है कि कुछ ना कुछ तो होगा शिबेरियम आने पे, है ना। तो यही कुछ अपडेट्स थी शिबा इनू को लेके। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक है, वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने से पहले अपनी जो रिसर्च है वो ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।